होप कि आपने प्रोजेक्ट का जो यूआई है वो डाउनलोड कर लिया होगा। तो अब हम ज़रा डिटेल में देखते हैं स्टेप बाय स्टेप, इसमें डिफरेंट वीडियोस होंगी, हम step by step incremental development करेंगे। तो पहले हम थोड़ी सेटअप करते हैं, आपको थोड़ा इंट्रोडक्शन दो क्या क्या इसमें यूज़ किया है, और हम बेस क्लासेस बनाते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। देखिए इस प्रोजेक्ट में जो यूआई के लिए यूज़ किया है वो है ये मटीरियलाइज सी एस एस। आपने materialize C S S dot com पर जाना है और मैंने ये वर्जन यूज़ किया इसके अंदर, this one zero point one zero zero two. तो यहाँ पे आप इसका ट्यूटोरियल, गेटिंग स्टार्ट, हर चीज़ देख सकते हैं, किस तरह इसको यूज़ करते हैं और किस तरह इसके कंपोनेंट बने हुए हैं, how we can use these components, आप इसको गो थ्रू कर सकते हैं। तो इसका यूज़ करते हुए सबसे पहले क्या किया यहाँ पे, ये देखें इसी साइट की ये वाले वर्जन की सी एस एस डाउनलोड की, फॉन्ट आसम डाउनलोड किया, बाकी ये स्ट्रक्चर इसके अंदर बना हुआ है वो आप देख सकते हैं, क्योंकि हमारा फोकस you I course नहीं है, हम जे एस इसके इस यूज़ करेंगे, हम जे एस एक्चुअल कोर्स है तो उसको हम देखेंगे। और इसी तरह इसकी जे क्वेरी जो हमें रिक्वायर्ड है और जो हमें सी जे एस दूसरी रिक्वायर्ड है वो ऐड की है। अब सबसे पहला स्टेप बिल्कुल एम्प्टी है प्रोजेक्ट। हम क्या करेंगे, हमने इसका स्ट्रक्चर ऐसे बनाना है कि एक हमारे पास कंट्रोलर कैटेगरी का कंट्रोलर होगा और एक हमारे पास यूआई कंट्रोलर होगा, ये दो चीज़ें होंगी। तो और एक होगा कैटेगरी का जो है क्लास कह लें या फंक्शन कह लें जिसको, जिसमें आप डाटा स्टोर करेंगे। तो सबसे पहले हम यही बनाते हैं category dot J S. Category dot J S में क्या होगा, एक्सपोर्ट करते हैं। क्या हमने एट्रीब्यूट क्या रखे हुए हैं, category I D, category name and description. Export const category is equals to function category ID comma category name comma description, right? Or then we'll write like this, this dot category ID is equals to category ID, this dot category name is equals to category name, this, uh, description is equals to description. तो ये हमारी क्लास, ये वाला क्लास कंप्लीट है, इसी को हम यूज़ करेंगे डाटा के लिए। अब हम बात करेंगे, दूसरी क्लास होगी हमारी जिसके अंदर हम तमाम कंट्रोलर जो हमारी डाटा से रिलेटेड लॉजिक है वो लिखेंगे। तो that will be category controller. क्या है ये, एक इफ ही होगा, export const category controller is equals to function and then will write like this. ये हमारा एक इफ़ ही होगा, इमीडिएटली इन्वोक्ड फंक्शन एक्सप्रेशन। और ये क्या करेगा, इसमें आपकी मर्ज़ी का module यूज़ करें या आप रिवीलिंग module पैटर्न यूज़ करें। सो आई एम रिटर्निंग, अभी फॉर now मेरा सबसे इम्पोर्टेंट जो मेथड कोई भी हम ले सकते हैं इसमें, फ़िलहाल लॉग डाटा कुछ भी समथिंग लाइक that कि हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसको। तो मैं ये कहता हूँ जी लॉग डाटा या इनिट फंक्शन या arrow function as you wish, ये अब आपकी अपनी मर्जी होगी जो भी आप इसमें यूज़ करना चाहें। कंसोल डॉट लॉग, तो हम कहते हैं जी यहाँ पे इनिशिएटिंग ऐप, ये हमारा, ये इसके अंदर यहाँ हम अपने मेथड ऐड करते जाएंगे क्योंकि अभी हम सिर्फ स्ट्रक्चर बना रहे हैं। इसी तरह हमारे पास जो दूसरा कंट्रोलर होगा वो यूआई कंट्रोलर होगा। इसी को मैं कॉपी करता हूँ और इसका नाम रख देता हूँ UI controller, name it UI controller and let keep it empty. तो ये जो है ये मेरा basic structure, और जो मेन है जो इनको, जो इनको चीज़ें कॉल करेंगी, अब हम उसकी तरफ आते हैं जो इसको कॉल करेगा हमारा मेन ये वाला, इसके अंदर हम कोड लिखेंगे और ये फल ऐप डॉट जे एस इसे इन्वोक करेगा या कॉल करेगा। क्या करेंगे, इंपोर्ट यूआई कंट्रोलर, कहाँ से इंपोर्ट करना है, फ्रॉम वन मिनट, क्या इसमें हमने यस एक्सपोर्ट लिखा है तो यहाँ इसको इंपोर्ट देना चाहिए। इंपोर्ट यूआई इसकी import UI controller, uh, some issue with the keyboard, sorry, UI controller dot js, ये फाइल का नाम चेंज कर लूँ मैं, स्मॉल करना, यूआई कंट्रोलर, ठीक है जी, ये इसको इंपोर्ट कर लें आप dot J S. Second is import, यहाँ पे फंक्शन के अंदर जो नाम है ना इसको कैपिटल ही रखें, यहाँ नाम नहीं चेंज होगा, यूआई कंट्रोलर, फाइल का नाम चेंज कर दिया मैंने।
ठीक है जी, अब दूसरा जो हमारे पास है वो है जो कंट्रोलर हमें यहाँ चाहिए होगा वो होगा कैटेगरी कंट्रोलर। तो यहाँ आप इसको इंपोर्ट कर लें। सो ये जो दो चीज़ें हैं ये हमने कर ली, क्योंकि ये इसके अंदर यूज़ होगा, जो हमारी मेन एप्लीकेशन कंट्रोलर है उसके अंदर यूज़ होगा। तो ऐसे कॉन्स्ट ऐप, एक और यहाँ पे फंक्शन लिखेंगे इफ़ी, और इस फंक्शन को दो पैरामीटर पास करेंगे, एक कैटेगरी कंट्रोलर और दूसरा यूआई कंट्रोलर। ये ये आपको पता ना, ये तो मैं इसका वेरिएबल के नाम रख रहा हूँ मैंने, क्योंकि दोनों सेम है वेरिएबल नेम, और मैं वो भी ये दोनों सेम नेम रख रहा हूँ, देयर इज़ नो इशू। यानी ये आपके एक्चुअल फॉर्मल पैरामीटर है और कुछ एक्चुअल पैरामीटर होते हैं, right. So say like this function, और दिस इज़ इफ़ी, और इस इफ़ी को क्या रिक्वायर्ड है, दो पैरामीटर। ये अब मैं एक्चुअल वैल्यू इसको पास कर रहा हूँ, ये इसकी एक्चुअल वैल्यू होगी। फर्स्ट वैल्यू पास होगी इस वेरिएबल को, इसको पास हो जाएगी, सेकंड वैल्यू दूसरे वेरिएबल को पास हो जाएगी। ठीक है जी। यहाँ पे there something U I controller and U I controller and category controller, <clears throat> ये दो होंगे। ठीक है जी। ये क्या, ये आपका जब भी आप फंक्शन लिखते हैं तो पहले उसके ये फॉर्मल पैरामीटर होते हैं और ये उसके एक्चुअल पैरामीटर, जब जहाँ से इन्वोक हो रहा है तो you can write this your C T R L या यू और C, it's up to you कि आप इसको क्या दे रहे हैं, you and customer what ever, जो भी नाम आप देना चाहें दे सकते हैं, लेकिन मैंने जो है ना नाम सेम रखे हुए हैं। यानी कि ये ये एक्चुअल पैरामीटर जो है ये जब इसको फॉर्मल को पास होगा तो यही इसकी वैल्यू जाएगी। ठीक है, और इसके अंदर क्या करेंगे अब एप्लीकेशन इनिशियलाइजेशन का फंक्शन, क्या कुछ इनिशियलाइज करेंगे वो हम देखते हैं। इनिट फंक्शन समथिंग, हम अपना कोड यहाँ लिखेंगे कंसोल, जो कि नेक्स्ट जो हमारे क्लिप है उसके अंदर मैं इसके अंदर एक्चुअल लॉजिक लिखूंगा, इनिट ऐप। ठीक है, and then what I will do, इससे मैं इन्वोक कर लूँगा, यानी मैं कहूँगा जी ऐप डॉट इनिट। तो अब जैसे ही हमारा, अच्छा अब दूसरा ये ये फाइल यहाँ पे यूज़ की मैंने, इस जगह पे इसे इंक्लूड कर लिया, लेकिन टाइप एज module रखनी है अपने, वरना आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। जैसे ही मैं अब इसको एग्जीक्यूट करूँगा तो ये फंक्शन कॉल होगा। Let try with this, refresh console, app init, app initialize, देखा आपने। तो क्या हम करेंगे इनिशियलाइज में, आपको ये देखा आपने कि अभी आपको सारे बटन ऐसे ही नज़र आ रहे हैं हर चीज़ को, हम फर्स्ट बिल्कुल स्टार्ट कर रहे हैं, हम अपना स्ट्रक्चर बना रहे हैं। तो इसमें हमने अपना स्ट्रक्चर कंप्लीट किया, एंड Structure के अंदर हमने क्या किया, एक अपने दो कंट्रोलर बनाए और एक हमारा एप्लीकेशन का एंट्री पॉइंट है। This is our entry point. H T M L actually इसको इन्वोक करेगा, इसको, और इस फाइल के अंदर क्या लिखा हुआ है, ऐप डॉट इनिट इनिशियलाइज होगी। अब नेक्स्ट हम लॉजिक देखते जाएंगे। और फिर हमने क्या किया, एक कंट्रोलर बनाया हमने, ये कैटेगरी कंट्रोलर और एक हमारा यूआई कंट्रोलर है। यूआई के तमाम फंक्शन जो यूआई को एक्सेस करने के लिए होंगे वो हम इसमें लिखेंगे, और जो डाटा स्टोर के फंक्शन होंगे मैनिपुलेशन के वो हम इसमें लिखेंगे, ठीक है। और ये, ये हमारा डाटा जो है वो ट्रांसफ़र के लिए यूज़ होगा। और ये वाला फंक्शन क्या करेगा, base on event and action UI और कंट्रोलर के फंक्शन को एग्जीक्यूट करेगा। तो ये हमारा basic structure था। Let move to our next topic, जो कि हमारा नेक्स्ट हम देखेंगे कि हमने किस तरह इसके अंदर डाटा रिट्रीव करना है फर्स्ट, और फिर हम इसके अंदर इंक्रीमेंटल फंक्शन लिखते जाएंगे।